रोजगार जन सेवा केंद्र के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Chandigarh Police Constable के ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो जारी हुआ है, उसमें हम बात करने वाले qualification, age, fees, post, skill test और चयन प्रक्रिया, पीईटी, पीएसटी एवं संपूर्ण जानकारी। इस वीडियो में मैं आपको इसका पीडीएफ जो एक्सप्लेन करूंगा। अब हम बात करेंगे इनविटेशन ऑफ एप्लीकेशन की। इसमें देखिए डायरेक्ट रिक्रूटमेंट 700 पोस्ट है, टेम्परेरी पोस्ट, टेम्परेरी से आप कंफ्यूज मत होइएगा, ये परमानेंट पोस्ट है। इसमें जो कि कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव ग्रुप सी की पोस्ट है आपकी और पे स्केल है सेंट्रल पे लेवल, लेवल थ्री की पेमेंट है आपके पास और सेवन सीपीसी प्लस अलाउंसेस आपको मिलेगा। काफ़ी अच्छी पेमेंट बनने वाली है आपकी इसमें। चंडीगढ़ पुलिस की ये उसका ऑफिशियल साइट है, इसका लिंक दिया हुआ है यहाँ पे। और डिटेल ऑफ पोस्ट की बात करेंगे, देखिए यहाँ पे जनरल, ओबीसी, एससी और ईडब्ल्यूएस। एसटी के लिए यहाँ पे देखिए कोई सीट नहीं है, एसटी के लिए यहाँ पे कोई सीट नहीं है, इसीलिए मेल कैंडिडेट के लिए, फीमेल के लिए, एक्स सर्विसमैन और टोटल वैकेंसी यहाँ पे बताया गया। टोटल देखिए जनरल के लिए 324, वहीं ओबीसी के लिए 185, एससी के लिए 130 और ईडब्ल्यूएस के लिए इकसठ। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी है 700। 700 वैकेंसी में आपकी जो 23 वैकेंसी जो है कि बैकलॉग भी इंक्लूड की गई इसमें। अब हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी स्टैंडर्ड की। यहाँ पे एज आपके जो है कि 20 मई 2023 से आपका एज कैलकुलेट हो किया जाएगा। जनरल के लिए 18 से 25 साल, ओबीसी के लिए 18 से 28 साल और एससी के लिए 18 से 30 साल। इसमें देखिए एज रिलैक्सेशन भी आपको मिल रहा है, इसमें ओबीसी के लिए 3 साल और वहीं जो है कि आपको एससी के लिए 5 साल एज रिलैक्सेशन मिल रहा है। अब दोस्तों 20 मई 2023 से आपकी एज जो उम्र 18 साल हो जाएगी तो आप फॉर्म फिल करने के लिए एलिजिबल रहेंगे। अब एज रिलैक्सेशन मिल रहा है एक्स सर्विसमैन के लिए मैक्सिमम एज 18 से 45 साल, 45 साल उनकी जो एज होनी चाहिए, 45 ईयर एक्स सर्विसमैन के लिए। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए बी वाले में बताया गया है कि होम गार्ड जो है चंडीगढ़ के होम गार्ड हैं, उनको किस हिसाब से एज रिलेशन मिलेगा इस हिसाब से यहाँ पे मेंशन किया गया है। क्लास टू के लेवल का कोई भी क्वालिफिकेशन आपके पास हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि टेन प्लस अगर आपके पास डिप्लोमा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि डिप्लोमा को जो इक्विवेलेंट माना जाता है ट्वेल्थ के, तो वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। जो टेंथ प्लस पॉलिटेक्निक के वो भी अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे ड्राइविंग स्किल की बात करेंगे। ड्राइवरिंग ड्राइविंग स्किल में जो है कि आपको टू व्हीलर और फोर व्हीलर दोनों का बोथ देखिए यहाँ दिया गया, दोनों का आपको ड्राइवरी लाइसेंस आपको होना चाहिए। और मेल कैंडिडेट के लिए तो कंपलसरी है, मेल कैंडिडेट के लिए कंपलसरी है ड्राइवरी लाइसेंस, इस बात का विशेष ध्यान दीजिएगा। ये कंप्यूटर स्किल में दोस्तों आपके पास कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए, किसी भी मान्यता प्राप्त से बोर्ड से आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए।
एप्लीकेशन फ़ीस की बात करेंगे, जनरल ओबीसी के लिए एक हज़ार रुपये शुल्क, जो कि काफ़ी ज़्यादा है, और एससी और ईडब्ल्यूएस के लिए आठ सौ रुपये शुल्क, और एक्स सर्विसमैन के लिए कोई फ़ीस नहीं, कोई शुल्क नहीं। अब हम यहाँ रिटन टेस्ट की बात करेंगे। दोस्तों इसमें देखिए ओ ओ एम आर बेस्ड आपका एग्ज़ाम हो जा, होगा। इसमें जो आपका एग्ज़ाम जो ऑफलाइन मोड से होगा। इसमें टोटल जो आपके जो है कि सौ क्वेश्चन रहेंगे, सौ मार्क्स के रहेंगे। और इसमें देखिए ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की निगेटिव मार्किंग रहेगी। इसका मतलब वन बाई फोर्थ आपकी निगेटिव मार्किंग रहेगी। और रिटर्न एग्ज़ाम जो है, पेपर आपका जो आएगा वो तीन लैंग्वेज में आएगा, हिंदी, इंग्लिश और पंजाबी। तीन भाषाओं में आपका मीडियम रहेगा पेपर देने का। आप जब फॉर्म जब आप फॉर्म फिल कर देंगे, जब आप रिटर्न एग्ज़ाम देने जाएँगे तो आपको वहाँ पे लैंग्वेज चूज़ करना पड़ेगा। हिंदी में जो उसका मीडियम होता है एग्ज़ाम का, वो आपको चूज़ करना पड़ेगा। अगर आप एक बार चूज़ कर लेते हैं तो दोबारा जो आपको चेंज नहीं कर पाएँगे। यहाँ पे देखिए, change of medium will not be permitted. एक बार आप अगर आपने हिंदी चयन कर लिया जो माध्यम है पेपर का एग्ज़ाम देने का, तो आप उसे दोबारा चेंज नहीं कर सकते। इंग्लिश चूज़ कर लिया तो आप जो है कि चेंज नहीं कर सकते। इसी तरह पंजाबी। अब यहाँ पे 5.2 में बात करेंगे cut off marks of written test. देखिए जनरल कैंडिडेट के लिए फोर्टी परसेंट जो मिनिमम आपको लाना ही लाना है, इससे नीचे जो रहेगा वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। वही एससी कैंडिडेट के लिए 35 परसेंट, ओबीसी के लिए 35 परसेंट और एक्स सर्विसमैन के लिए 30 परसेंट। दोस्तों ये तो मिनिमम है, मैक्सिमम जितने ज़्यादा नंबर रहेंगे, प्लस में जितने आपके नंबर ज़्यादा रहेंगे उतने आपके लिए अच्छा है, सिलेक्शन इजी हो जाएगा आपके लिए। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए एनसीसी कैंडिडेट के लिए five percent maximum marks of the examination उनको छूट मिलेगी अगर एनसीसी किए हैं और उनका सी सर्टिफिकेट है, और एनसीसी किए हैं और जिसका बी सर्टिफिकेट है उसको तीन परसेंट, और एनसीसी किए हैं जिसके पास ए सर्टिफिकेट है उसको two percent two percent of the maximum marks of the examination. अब दोस्तों यहाँ हाइट की बात करेंगे मेल कैंडिडेट के लिए, अगर जिस भी कैंडिडेट की हाइट 183 मतलब एक सौ तिरासी सेंटीमीटर है या उससे अधिक है तो आपको दो नंबर आपको मिलेंगे। और फीमेल कैंडिडेट है अगर जिसकी हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है या उससे अधिक है तो आपको जो है कि दो नंबर मिलेंगे। वहीं हिल एरिया कैंडिडेट के लिए अगर मेल है हिल एरिया कैंडिडेट से तो एक सौ सत्तासी सेंटीमीटर है उसको दो नंबर मिलेंगे, एक सौ सत्तासी है या उससे एबव है, उससे ज़्यादा है तो आपको दो नंबर मिलेंगे। और 160 सेंटीमीटर हिल एरिया से फीमेल कैंडिडेट के लिए 160 है या उससे एबव है तो दो नंबर मिलेंगे। अब आगे हम बात करने वाले हैं physical efficiency and measurement test P E N M T की। अब दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा विशेष आप ध्यान दीजिएगा, ये क्वालिफाइंग जो है कि आपका नेचर का है।
और यहाँ पे देखिए एज वाइज है, 18 से 30 साल के लिए है, पैंतीस से तीस से पैंतीस साल के लिए है, पैंतीस से चालीस साल के लिए है और चालीस से पैंतालीस साल के लिए। और दोस्तों इसमें देखिए रेस की हम बात करेंगे, सबसे पहले क्वालिफाइंग ओनली है मेल कैंडिडेट के लिए 1600 मीटर आपकी रेस है और 6 मिनट 15 सेकंड में आपको जो है कि रेस कंप्लीट करनी है। और वहीं जो जिसकी एज तीस से पैंतीस साल है उसको सात मिनट में कंप्लीट करनी है। इसी तरह आप आगे जो है देख सकते हैं। अब यहाँ फीमेल कैंडिडेट के लिए रेस 800 मीटर है और चार मिनट पंद्रह सेकंड में आपको कंप्लीट करनी है। अब हम लॉन्ग जंप की बात करेंगे। मेल कैंडिडेट के लिए लॉन्ग जंप 3.95 मीटर है और यहाँ पे 18 से 30 साल के लिए 3.95 मीटर है। वहीं मेल कैंडिडेट के लिए 2.74 मीटर। अब हाई जंप की बात करेंगे हम, ये देखिए सिर्फ क्वालिफाई नेचर का है, सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। हाई जंप की बात करेंगे हम, देखिए मेल कैंडिडेट के लिए 1.14 मीटर और वहीं जो फीमेल कैंडिडेट के लिए 0.90 मीटर हाइट जो है आप क्वालिफाइंग करना है। अब हम मेजरमेंट टेस्ट की बात करेंगे मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल कैंडिडेट के लिए। हाइट जो होनी चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए एक सत्तर सेंटीमीटर, वही फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ संतावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। अगर जो कैंडिडेट हिल एरिया से आते हैं या रेसिडेंट जिसका हिल एरिया से, उनको पाँच सेंटीमीटर की जो है छूट मिलेगी। एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट के लिए और एक सौ बावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर फीमेल कैंडिडेट के लिए। आगे भी आप देख सकते हैं एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और एक सौ बावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। अब यहाँ पे चेस्ट की बात करेंगे मेल कैंडिडेट के लिए, यहाँ चौरासी से और अट्ठासी के बीच में, मतलब आपके जो नॉर्मल चौरासी रहना चाहिए और एक्सटेंड करके जो चेस्ट को एक्सटेंड करेंगे तो आपको फाइव सेंटीमीटर का जो है कि इंक्रीज होना चाहिए, तो 88 सेंटीमीटर तक होना चाहिए। अगर हिल एरिया से है तो आपको पाँच सेंटीमीटर की जो है छूट मिलती है, जिससे उन्यासी से पाँच सेंटीमीटर एक्सटेंड करेंगे तो तिरासी सेंटीमीटर के बीच आपका होना चाहिए। उसी तरह पाँच सेंटीमीटर की आपको छूट मिलेगी। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए जनरल इंस्ट्रक्शन है ऑनलाइन फॉर्म फिलअप के बारे में, इसे आप पढ़ लीजिएगा। और thank you for watching this video. Like करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। अगर कुछ भी चीज़ें न समझ में आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।